नमस्कार दोस्तों जी के अर्जु सार यूट्यूब चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है तो ये पेपर हम साल्व करा रहे हैं आपके जो इस्टाप नर्स का एकजाम हुआ था तीन अक्टूबर 2020 को यानि कि आज के दिन तो टोटल आपके 170 कोशन आये थे और टोटल को करते हैं आप वीडियो प्रारंब करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना न भूलें ताकि जब भी मैं गला पर सबसे पहले पहुंचे तो चलिए वीडियो प्रारंब करते हैं देखें कोसन नंबर वन इसका फास्ट मैं साल्व कराऊंगा क्योंकि इस सब्सक्राइब काफी लंबा वीडियो हो सकता है तो इसका क्यों हम आपको एंसर बताएंगे ब्याख्या भी नहीं करेंगे किम्बरले पठार निमलिखित में से किस देश मिश्थित है यह कहां पर है आस्टेलिया में कोसन नंबर दो है देखें यह संग लोग सवा आयोक के सदस को हटाय dryer जाने संदर में निली खित में से कौन सा कथन सही है तो इसमें दोनों सही होगा आपका एंसर होगा फर्स्ट और सिकेंड इसमें दोनों सही है कोश्चन नमबर तीन है दिया है टोकियो ओलम्पिक दोहजार बीस में भारत द्वरा जीते गए पदकों का सही क्रम है इसका सही क्रम उन्षण हो जाएगा B यानि एक सौन पदक दो रजत चार कांस यानि कुल साथ पदक जीते थे कोशन नमबर चार देखे भारत में नीली करांती समभनधी थै तो नीली करांती किसे समभनधी थै तो यह है मचली उत्पादन से कोश्चन नमबर पांच है केंदरी ये बजट 2021-22 के अधार पर निमली खित मदों पर बैक करम बढ़ते करम में व्यस्थित करना है तो इसमें एंसर हो जाएगा आपका D यानि सबसे पहले रच्छा इसके बाद ब्याज अधाएगी फिर जो है आर्थिक सायता फिर करवन सुल्क जमा का राज्यों का हिस्सा यानि नीचे से क्रम से ये ब्याद में सिच्छा पनाली अंग्रेजी सिच्छा माध्यम किस वर्स लागू हुआ था ये लागू हुआ था किस वर्स 1835 में इसका राइट अंसर रहे जाएगा छे का B question number 7 देखिए निर्मिकित में से कौन सही सुमेलित नहीं है तो सही सुमेलित नहीं है तो यह इसका answer होगा C दूद का खट्टा होना नैट्रिक का अमल यह सही सुमेलित नहीं है question number 8 देखिए 8 number है question number 8 का answer आपका हो जाएगा 36 होगा इसका कोशन नमबर 9 है सुमेलित करने वाला सुमेलित करिएगा इसका राइट एंसर C होगा सुमेलित करेंगे तो पिटासबर कहां सूतिवस्तर के लिए जाना जाता है लेनिन गरांड जो है पोत निर्माण के लिए जाना जाता है हावाना जो है सिंगार के लिए जाना जाता है मांचेस्टर लोहाय में स्पाथ के लिए जाना जाता है तो इसका राइट एंसर 9 का हो जाएगा सी सही सुमेलित है कोस्टन नमबर 10 है पीम कुसुम योजना कुदेशों में कौन सा कथन सही है तो कोश्चन नमबर 10 का आप पूलोग एंसर मिला जिए इसका राइट एंसर C होगा एक और दो इसमें दोनों सही है कोश्चन नमबर 11 है टोकियो ओलम्पिक टोकियो ओलम्पिक 2020 के निम्लिखित खेलों में से किसमें नीरत चोपडा ने सोन पदक जीता था तो ये जीता था किसमें भारुत्तल में इसका राइट एंसर हो जाएगा D भारुत्तल कोश्चन नमबर 12 देखे बारा नमबर देखेगा सवाल है बारा नमबर तो इसका देखे राइट एंसर हो जाएगा B 24 इसका एंसर होगा कोश्चन नमबर 13 देखिए उत्तर प्रदेश स्टार्ट अप दिया इसमें उत्तर प्रदेश स्टार्ट अप स्टार्ट अप फंड का सुवारंब किया गया था ये कब किया गया था ये किया गया था ये किया गया था बीस मार्च दोजार बीस को Question number 14 है, निम्लिकित पाउधों में से कौन एक घर का डाक्टर कहा जाता है, तो ये कहा जाता है कि सको? नीम को कोश्चन नमबर 15 है 15 का एंसर दखिएगा सही होगा 4 इसमें आएगा कोश्चन नमबर 16 है कौन इसमें सही सुमेलित नहीं है 16 का एंसर हो जाएगा B खज़नुर्फतू अमीर हसान दिलवी ये सही सुमेलित नहीं है कोश्चन नमबर 17 है में अंगूर की खेती बागवानी कोश्कीट पालन रेशम उत्पादन बिक्सित है ये बिक्सित है भुमद्य सागरी छेत्रों में कोश्चन नमबर 18 का एंसर मिला लिजिएगा इसका राइट एंसर हो जायेगा बी 18 का बी कोश्चन नमबर 19 है उत्तर प्रदेश में क्रिशक स मिर्धी आयोग का गठन कप किया गया था तो इसका किया गया था 1917 में इसका राइट एंसर भी होगा 1917 में कोश्चन नमबर 20 है सोर उर्जा पैदा करती है परमाणू सल्लेंदरा कोश्चन नमबर 21 देखिए इसमें राइट एंसर डी हो जायेगा गोरखपूर गोविन सब्सक्राइब नहीं है तो डी वाला साही सुमेलित नहीं है यह कोश्चन नमबर 23 है उज्ज्वला योजना का दूसरा चरण अगस्त 2020 में उत्तर पर्देश की निम्लिखित जन पदों में से किसमें शुरू किया गया तो यह किया गया था कहां से महोबा में अगस्त में कह 24 है 24 का देखिए एंसर इसमें हो जाएगा 20 को सई सुमेलित कर लिजेगा बी होगा इसका कोस्षन नमबर 25 है निमलिखित घटनाओप साई कालक्रम में बैठाना इसमें कौन सा एंसर होगा तो इसका एंसर तो इसका एंसर हो जाएगा D, उप्रयोक्त सभी होता है इसका प्रयोग, कोस्टन नमबर 28 देखे, 5 अगस्त 2021 को इब्राहीम रैसी निमलिखित देशों में से किसके ने राष्टपती के रूप में सपत गरहन किये थे, ये किये थे कहां के, इरान के, कोस्टन नमबर 29 आए, को के लिए बाद है, तो ये बाद है अंचित चवत्तर 1 के तहट, यंग बंगाल अंदोलों के प्रयरक्त थे, तो ये थे हेनरी वेन डेरी जियो, कोस्टन नमबर 41 है, नई 31 है, देखे, यहां से फिर सुरू हो जाता है, हिंदी है ये, तो 31 का आप लोग मिला लिजिएगा, 31 क इसका राइट एंसर होगा, A, 33 का पाचान सब्त का तत्समरूप है, तो 33 का राइट एंसर हो जाएगा, D, और 34 का राइट एंसर हो जाएगा, B, इसके बाद देखे, 35 नमबर, 35 का आपका राइट एंसर होगा, C, और 36 का आपका राइट एंसर होगा, D, और 37 का राइट एंस आपका सी पलंग और अर्तिस का वह इस्तिरी जो सुरी भी न देख सके एक सब्द में कैसे प्रयोक करना है तो इसका राइट रो जायएगा और पुर्श्या यह दि धी होगा 49 का होगा सुरसती का प्रयावची सब्द है तो इसका राइट रो जायएगा महास्वेता कोस्टन नमबर 40 देखे निसिद्ध का विलोम बिहित होता है अब आईए कोस्टन नमबर 41 पर वह बालक कोस्टन नमबर 41 41 का यह हो जाएगा इसमें 20 से 20 सण है परवत के उपर की समतल भूमी वाक्यान सब्द है तो इसका एंसर होगा आपका बी उप्त यका कंतार सब्द का परेवची पूछा इसमें इसका राइट एंसर हो जाएगा जंगल का चिर्तन चिर्तन का सही बिलोम सब्द पूछा इसमें तो इसका हो जाएगा अचेतन कोशन नमबर 45 देखें 45 में आप लोग मिलाईएगा 45 का एंसर होगा कौड़ी 46 का हो जाएगा 46 का एंसर यह होगा उच्चारण 47 नमबर देखें 47 का बी होगा अग का अनविग्न ये जो है सही सुमेलित नहीं है पूछ रहा इसमें कोशन नमबर 48 है तो 48 का एंसर होगा आपका सींप पिसूल पच्छी का परयाची सब्द नहीं है पिसूल नहीं है कोशन नमबर 49 49 नमबर देखेंगा 49 का ए होगा सब्दों मेंulin से तस्तम सब्ध पूछ रहाएत людей मैंद यह तस्तम है अधुल्यकित में से कौन असुद् वरत वाला सब्द है तो 50 का इसमें बी हो जाएगा उज्वल उज्वल जाए असुद्ध वर्तनी वाला सब्द है उज्वल में उज्वल ऐसे होगा इसमें डबल जा रहेगा इसमें को स्थ नमबर एक यावन देखें दिया हेपेटाइटिस भी कटी का किस तरह या रूट में लगाया जाता है हेपेटाइटिस भी कटी का जो लगता है तो यह लगायाता है मान स्पेसी में आप्रेशन कचिके फर्स पर विखरे खून को पोछने के लिए किस घोल का उपयोग करना चाहिए यह पूछा इसमें त तो इसका एंसर हो जायेगा B, sodium hypo chloride, 52 का B होगा, तीरपन का देखे, पालिवार गर्वती महिला प्रसव का प्रथम, चराण लगभग कितने अवधी का होता है, ये होता है 12 घंटे का, कितने अवधी का होता है, 12 घंटे के, कोशन नमबर 54 है, किस रक्त समों के ब्यक्ति इनिवर्सल डोनर कहते हैं, ये कहा जाता है, ओ ग्रुप के ब्यक्ति को, प्रशतर अवधी प्रसव के कितने सप्ता तक होती है, ये होता है 6 सप्ता तक, इसके बाद देखे, कोशन नमबर 56 है, प्रश्टा लेंडीन का मुख्य का ये कौन सा है, तो इसका मुख्यकार है, अंडा निकलने में सहयोग करना, कोशन नमबर 57 देखे, 57 के एंसर हो जाएगा, इसमें C, कोशन नमबर 58 है, 58 के एंसर देखे, इसमें मिलाईएगा, एंसर होगा, इसमें B, कोशन नमबर 69 है, टूटे वे हड़ी के जोड़ने के विकासिल देशों में परपय की सीशू की देख भाल के लिए सेसकिंग एक महत्पूर्ण बीधी है, और अरप्रिक की सारे रिक्त अपमान यंत्रित करते कारान दिया है, और सारे रिक बिर्धी के संक्रमाण दर्ग को कम करने में साय करते, देखे, दोनु से ये आरे की ब्य राइट एंसर हो जाएगा A, 60 का A, 61 का देखे, अच्छे लेखन तथा प्रतिवेदन का लच्छन है, 61 का, तो 61 का आपका राइट एंसर हो जाएगा A, सुधता, क्वेस्टन नमर 62 है, पांच वर से छोटे बच्चों की मान स्पेशी में सुई लगाने के लिए सबसे उप्य क्वेस्टन नमर 63 देखे, मा केस्टन के बाद में निकलने वाले दूद, यानि हाई इंड दूद में ज्यादा पाय जाता है, क्या पाय जाता है, इसमें बिटामीन वह खनीश पदार्थ पाय जाता है, इसका राइट एंसर हो जाएगा B, क्वेस्टन नमर 64 का आप लोग जाते हैं, तो यह किया जाते हैं, 65 का इसका राइट एंसर D होगा, क्वेस्टन नमर 64 देखे, 66 का राइट एंसर होगा इसमें B, फायमोसिस, क्वेस्टन नमर 66 है, आलिगूरिया का मतलब है, तो 66 का एंसर हो जाएगा इसमें D, 24 घंटे में 400 लिटर से कम मुत्र होना, क्वेस्टन नमर 68 है, मनुस्य के, मनुस्य के भावतिक, क्वेस्टन नमर 68 देखे, मनुस्य के भावतिक समाजिक और सांस्कृतिक इतिहास अद्यान को किस नाम से जाना जाता है, तो यह जाना जाता है समाजिक बिज्ञान के नाम से, अपगार इसकोर निल्मिकित में से कौ से कथन सत्य सिवा है तो सत्तर का एंसर हो जाएगा बी पैर की उंगुलियों की नाखुन सीधा आर पार काटना चाहिए यह जो है सही नहीं है कुश्चन नमबर 177 है अलमाईजर या अलजाइमर रोग का मुख लच्छन है अलजाइमर रोग पूछ रहा है इसमें इसका मुख लच्छन क्या है कुश्चन नमबर 71 का इसका राइट एंसर होगा सी पूर्व हाल की स्मृति का छे निम्लिकित में से कौन जल जनित रोग नहीं है तो बहत्तर कहीं हो जाएगा खसरा नहीं है इसमें कुश्चन नमबर 73 है नीचे दिये गए टीकों में से कौन सा टीका गर् साथ फीन है ग्रीन है का मुख्य कारण कौन सा है इसका मुख्य कारण है क्लास्ट्रियम फर डेजिंस में कुश्चन नमबर 75 देखे यूमरस स्पीडवेस के टूटने पर निल्विखित में किस तंत्रिका तंत्र के चोट लगने की संभावना होती है यह होती है रेडियल त होता है ट्रैस में कुश्चन नमबर 77 है कि 77 का एंसर देखिएगा इसमें होगा ए इस्ट्रोक वैलूम उन्माद रोग प्रथम पक्ति का उप्चार कौन साथ 70 नमबर इसका राइट एंसर हो जाएगा सी लिथियम है और कुश्चन नमबर 89 है एक कंपूटर में त्वरित व होता है तो असी का एंसर हो जाएगा डी ग्लाइकार्ड कुश्चन नमबर 88 है स्वास्त निगरानी छेत्रे में EHR का क्या मतलब है इसका मतलब होता है इलेक्ट्रिक हेल्थ रिकार्ड कुश्चन नमबर 82 है कुट्टे के काटने पर सरपर्थम क्या इलाज चाहिए तो पानी के घाव को साफ करना चाहिए इसका सबसे पहले मल से प्रदूसित जल सबसे महत्पूर्ण सुचा कौन सा है यह है इकोलाई कुश्चन नमबर 84 है व्यस्क ब्यक्ति में हेपेटाइटिस बीटी का करण का क्या सेडूल होता है इसका सेडूल होता है इसमेराइट एंसर होगा सुन एक दो माह पर कुश्चन नमर 85 है कि कुश्चन नमर 85 कि 85 के देखेगा इसमें बी एंसर होगा आक्सीजन की मातरा समंदित है कुश्चन नमर 86 है लाल रखते कड़िकाओं के आउसत जीवन काल कितने दिन का होता है यह होता है 120 दिन का यहीं डबलू बीसी का सारी क्रें नमर 87 कि 2000 दिन को मनाया जाता है यह मना जाता है साथ अप्रेयल को कुश्चन नमर 88 809 सुमिलित करने वाला चलिए इसको सुमिलित कर लिजिए गा shark answer हो गाइसमें में संतुल्जों अधिकताम सौर कि क्या है तो अधिकताम सौर अस्तर होता है ऐसाचासी nu निसσιबल होता है कोस्षण नुब्र 90 है नब्वे का एंसर हो जाएगा 10 जा की सि dear का call के दाएस चरहने की सरीर को तर दू गान हम हैं यह पूछा जा रहा है तो बांभी आपका एंसर हो जाएगा ए शरीर को स्वस्त रखना कोशन नंबर 93 है निमलिकित में से किस चरण बच्चों को इडिपस कांफलिट होता है 93 का एंसर हो जाएगा आपका C जन्नांग चरण में कोशन नंबर 94 है भारत मिर्तु के बाद कितने दुने के अंदर रजिस्टेशन कराना आवस्यक है तो 21 दिने के अंदर आपको रजिस्टेशन कराना आवस्यक है मिर्तु के बाद कोशन मंपर 95 है सभी सारी समाज के लच्छन है CY तो 95 का एंसर हो जाएगा इसमें D क्रिसी उन्मोकता कोशन नंबर 96 है 95 का एंसर हो जाएगा इसमें D 10-12 पूहरेसिया 6 विस्वा संकथन 6 और शित्र अंतर गताता है कोशन नंबर 97 है तो 97 का एंसर इसमें होगा C कोशन नमबर 98 है इसमें भोपाल गैस तरास्दी कौन से गैस जिम्मिदार ये पूछ रहा है काफी इंप्रेंट कोशन है और कई बार एकजामों में पूछा भी जाता है तो इसको आप लोग याद कर लिजेगा इसका हजाएगा मिथाइल आइसो साइनेट सी इसका एंसर होग किस बिमारी से मरीज की पता नहीं क्या लिखा है मरीज की टड़ी चावल में पानी की तरह होती है टट्टी ये दिया है किस बिमारी मरीज की टट्टी चावल की पानी की यानि माण की तरह होता है ये पूछा रहा है इसमें तो इसका एंसर हो जाएगा बी हैजा की बिमारी में कोस्टन नम्बर 101 है 101 का डी अंसर होगा इसमें कोस्टन नम्बर 102 है भारत में पांचवे अधनियम किस वर्स पारित किया गया था पासको है पासको एक्ट सारी पास में नहीं है भारत में पासको एक्ट इंगलिस वज़ा में ऐस-पश्ट दिया है 싸 परीत किया गया है तो 102 का अंसर हो जाएगा 2012 में कोशन नमबर 103 का मिलाएगगा आप लोग 103 का अंसर हो जाएगा बी एड्रेलीन कोशन नमबर 104 है बच्चों के बिर्धियों अभिकास के संदर में कौन सा कथन सही है इसमें सही होगा आपका दोनों सही होगा कोशन नमबर 105 है किस इस्तिती में गर्भ नाल प्लेसेंटा के मार्जिन किनारे पर जुड़ा रहता है तो मामला होता है क्या इसका एंसर हो जायागा ये बैटल डोर प्लेसेंटा कोशन नमबर 106 है 106 का राइट एंसर हो जायागा इसमें C कोशन नमबर 107 है समानता आँख की पुतली चौड़ी करने के लिए किस दवा का परियोग किया जाता है 107 का एंसर हो जायागा B ट्रापी का माइड इसका नाम है दवा का कोशन नमबर 108 है रक्त सराव के विकार को जो है कारक 8 और 9 की कमी की कारण होता है उसे किस नाम से जाना जाता है तो उसे जाना जाता है थ्रम्बो साइटो निया के नाम से जाना जाता है 108 का C होगा 109 नमबर देखे इसमें 109 का थाइमीन की कमी से कौन सी विमारी हो सकता है यह है बेरी-बेरी विटामीन B1 की कमी से थाइमीन विटामीन B1 का नाम है रसानिक इसके कमी से बेरी-बेरी 110 नमबर का question का देखे answer होगा इसमें C screening 111 नमबर का देखे दुरगटना ग्रस्त एक बेहुस बेक्ति में सबसे पहले क्या देखना चाहिए सबसे पहले क्या देखना चाहिए स्वास नली का साफ होना वह patent होना question नमबर 112 है जब एक औरत जब एक औरत एक ही समय में एक से ज़्यादा पती के साथ सम्मद रखती है तो उसे किस नाम से जाना जाता है तो पाली गयमी के नाम से जाना जाता है इसको 112 का answer हो जाएगा question नमबर 113 है 113 का answer होगा इसमें 300 mg यानि पूछा इसमें एक समाने गर्भा वस्ता में कुल कितने iron की आव सकता होती है 300 mg के question number 114 है 114 नमबर का देखे इसका right answer यह होगा समेलित कर लिजेगा इसको question number 115 है गर्भास है किस भाग को living ligature के नाम से जाना जाता है यह जाना जाता है किस भाग को तो myometrium की बीच की अस्तर को जाना जाता है C होगा question number 116 है 116 का answer हो इसमें होगा A question number 117 है प्रसोत्तर रक्त स्राव का मुख कारण कौन सा यह पूछ रहा इसमे 117 का यह होगा एटोर्निक गर्भासे के कारण question number 118 है 118 का C होगा साम इसमे question number 119 है पित का निर्माण 120 नमबर देखें पित का निर्माण सरीर के किस अंगो द्वारा किया जाता है यह किया जाता है यक्रित द्वारा question number 120 है उदर के निम्न अंगों में से किसमे पेपर स्पैसेज पाए जाते हैं देखें किस का राइट एंसर हो जाएगा किस स्वास्त समस्या के प्रकास चिकिस्सा लाबदायक हो सकती है यह हो सकता है नवजात फिलिया question number 123 देखेंगा 123 नमबर का एंसर होगा आपका D-benzen-hexacloride कौन सा रासान जो एंटिसेप्टिक किटानो नासर के रुपर प्रियोग नहीं होता है तो बेंजीन-hexacloride question number 124 है mac-ben-sign किस बीमारी में पाय जाता है यह पाय जाता है किस बीमारी में hydroselfis question number 125 है इसका राइट एंसर हो जाएगा D-स में सुमेलित कर लिजिएगा question number 126 है 126 का राइट एंसर होगा C-1971 question number 127 है eclampesia के प्रबंधन में सबसे 60 दवा कौन सी है तो इसमें सबसे 60 दवा कौन सी है तो वह है magnesium sulfate question number 128 है मुह से दुरगंद के संदर में निम्न में से कौन सा कथन सही है C-1978 का राइगा carbon यह जिवानों गंदा स्वांस गंधा की अगई पैदा करने माज़े है इसमें D एंसर हो सकता इसमें लेकिन confusual आ इसमें छोड़िए इसको 139 नमबर देखे इसमें हर्मोन के यौन बेवार में नियंतिरित करते हैं तो एंड्रोजेन और एस्ट्रोजेन 139 का एंसर हो जाएगा D 130 का देखे निम्लिकित में से कौन सा रक्तस्रा रोधी बिटामिन है तो वो है बिटामिन के बिटामिन के D एंसर हो गा इसका कौन सा मच्छड ताजा पानी के किर्थिन संगरा में प्रजनन करता है तो उस मच्छड का नाम है A.D. इसका राइट एंसर हो जाएगा C. A.D. मच्छड कौन सा नमबर 132 से प्रसों के समय पूर्व प्रसों के समय पूर्व मारकावाइल्स फैलाव यानि डाइलेटेशन किसको कहते हैं ये किसको कहा जाता है 10 सेंटीमीटर को कहा जाता है इसको Q. 133 से समयलित करने वाला चलिए इसको समयलित कर लिजेगा अपरयाद प्रकास के सन रोग रिनार्ड ये सब दिया गया है तो इसका राइट एंसर हो जाएगा D. इसका राइट एंसर होगा Q. 134 है निमलिकित में से कौन सा 206 संगठन का प्रमुख अंग नहीं है ये है सासी बोड ये नहीं है Q. 135 है 2 से 12 मा के बच्चों में कौन सा स्वसंदर निम्योनिया का सूचक हो सकता है तो इसका राइट एंसर हो जाएगा 135 का B 50 प्रति मिनट से ज्यादा Q. 136 है इन में से कौन सा रोग ब्यक्तिगत स्वस्चता से संबंधित है तो वो है हुक वर्म Q. 137 देखिए 137 नमबर 137 का एंसर आपका हो जाएगा A इसमें है 137 का A 1 से 4 लिटर प्रति मिनट Q. 138 है सभी जनसंका भी स्पोर्ट के प्रभाव है सिवाए 138 का जाएगा धर्म के सिवाए Q. 149 है मा के अस्थन में दूध बनने के लिए कौन सा हर्मोन आवस्यक है 149 का पूछ रहा है इसमें इसमें कौन सा हर्मोन से ADH हार्मोन से आवस्यक होता है Q. 140 है एक स्वास्त समान व्यास्क ब्यक्ति को कम से कम प्रति एक दिन कितने घंटे सोना चाहिए तो कम से कम जाएक कितने घंटे प्रति दिन सोनाच ये स्वास्त ब्यक्ति के लिए तो उसको सोनाच ये कम से कम साथ घंटे इसका राइट एंसर हो जाएगा C कितना साथ घंटे Q. 41 देखे किस दवा के सेवन से पिसाब का रंग लाल हो जाता है यह question पूछा है किस दवा के 7 से पिसाब का रंग लाल हो जाता है तो यह दवा का नाम है रिफालन सिमीन इसका नाम है बी इसका राइट अंसर होगा 141 का 142 नमबर देखिए क्लोरो-फ्लोरो-कार्बन यह CFC का ज्यादा उपयोग कहां पर होता है इसका प्रयोग होता है सीतक के रूप है नहीं फ्रीज के रूप में होता है सीतला के रूप में ठंडा करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है 143 नमबर देखिए निमन में से किन दवाओं दोरा एश Q144 है 144 का एंसर देखिए इसमें होगा C आपका Q145 है इसका विराइट एंसर हो जाएगा C Q146 है 46 का एंसर हो जाएगा इसमें D यार दोनों सही है और सही काराण बाख्या भी करता है 148 नमबर देखिएगा Q146 का D 146 का D इसमें एंसर होगा यह वाला और 147 का इसमें हो जाएगा D इसमें भी है यार दोनों सही बैख्या भी करता है और 148 नमबर देखिएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा A 149 नमबर DMPA एक इंजेक्शन द्वारा दिये जाने वाला गर्द मिरोधक है जो कितने अंतराल पर दिया जाता है तो 149 नमबर का आपका राइट एंसर हो जाएगा प्रतेक तीन माह पर ये दिया जाता है कुश्चन नमबर 150 है 150 का आप लोग मिलाएगा इसका राइट एंसर हो जाएगा D 151 का एक कटे हुए तालू के बच्चों का स्तनपान कराने के लिए कौन सिस्तिती ज्यादा अच्छी होती है यह होता है अप राइट इसका राइट बच्चों नमबर 150 है 1502 का आप राइट इसका राइट इसका राइट एंसर हो जाएगा B धावाली जगों को थोड़ा उपर रखना चाहिए कौश्चन नमबर 130 फोविया किसका अतिरंजित या नवस्यक रूप है तो फोविया जो है भाय का है इसका राइट इसका राइट माँ पर, इसका राइट एंसर हो जाएगा B, 6-8 माँ पर Question number 155 है, सुमेलित करने वाला चले इसको सुमेलित कर लिजेगा इसका राइट एंसर C होगा Question number 156 है अक्रामक, रच्छात्मक तंत्र जो दोजात्मक घटाओं के सित्यों के चेतन इस्मिर्ती से बाहर निकलता है, जिस नाम से जाना जाता है, जिस नाम का नाम है प्रतीगमन, C इसका एंसर हो जाएगा 156 का 157 नमबर देखिए, गर्भावस्ता में गर्भसपंदर सिग्र, यह कब महसूस होता है तो 167 का इंसर हो जाएगा आपका, C 167 168 नमबर देखिए 169 नमबर का A हो जाएगा साल मोनेला 169 नमबर देखिए, 169 का राइट इंसर हो जाएगा B मास्क इंसर हो जाएगा इसमें B मास्क दिया है ड्रापलेट संकर्माण को रोकने में कौन सा देखती का सुरास्मक उपकरान सबसे ज़धा सायक होगा तो वो होता है मास्क कोश्चन नमबर 160 है 160 नमबर बच्चे के जन्म के बाद गर्म नाल की नाभी सिरा के बंद होने से क्या बनता है तो ये बनता है क्या लिगामेंट टेरिस बनता है इसका राइट एंसर C होगा 160 का C 161 का बिना किसी बाहि उतेजना या जूठी अनभूती को किस नाम से जानते हैं तो 161 का राइट एंसर होजाएगा C हेल्यू सी नेशन कुश्चन नमबर 162 देखिएगा 162 का एंसर होजाएगा इसमें D 163 आरेच फेक्टर के बेमेल होने से हो सकता है क्या हो सकता है सीकल सेल रत्ता हो सकता है भी इसका एंसर होगा कुश्चन नमबर 164 है कुश्चन नमबर 164 इसका राइट एंसर होजाएगा D संभावत या तरजित गर्वपात question number 165 देखेगा 65 राइट एंसर होगा ऐसा इसमें A 166 का राइट एंसर इसमें होगा A और 166 नमबर देखेगा 166 का राइट एंसर हो जाएगा A πाई का 168 नमबर का राइट एंसर हो जाएगा जन्म के समय कम वजन के सीशू को परिभासित किया जाता है जब वजन कितना हो यह धाई सो हज्जार यानि पचीस सो ग्राम से कम हो तिसका राइट एंसर हो जाएगा 168 का बी कोशन नमबर 179 है 179 हो 70 तो 100 दिनों की खासी कथन किस बीमारी के प्रियोक किया जाता है यह प्रियोक किया जाता है टुबर कुलेसिस यानि तपेदिक के रूप में इसका राइट एंसर हो जाएगा ए टुबर कुलेसिस या टीबी इसको का जाता है याच्मा या तपेदिक कई नाम इसके कुशन अमरे 177 है और अंतिम कुशन है निर्विकित में से कौन सा अंग लिमफेश्टिक तंत्र का भाग नहीं है तो वो है अगनासे इसमें नहीं है तो ये थे कुशन आज के लिए जो स्टाफ नर्स का एकजाम हो था तीन अक्टूबर 2021 को उसका सरसुद्ध हल तो उम्मित करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आयते इसको लाइक करें अपने दोस्तों के आधिक सेर करें धन्यबाद दोस्तों जैहिंद वन दे मात्रम